हेलो नमस्कार, इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपने अपकमिंग एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एसबीआई क्लरिकल प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम हुआ है 10 जुलाई को, उसमें सेफ अटेम्प्ट क्या रह सकता है। तो गाइस वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, लास्ट तक बने रहेगा दोस्तों इस वीडियो में। और जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। तो गाइस वीडियो शुरू किया जाए। सबसे पहले दोस्तों अगर बात करूँ मैं तो 10 जुलाई की जो तीन शिफ्ट है उन सभी का मैंने एनालिसिस किया है और जो चौथी शिफ्ट है दोस्तों उसका एनालिसिस मैं नहीं कर पाया हूँ। तो आप जो कैंडिडेट्स चौथी शिफ्ट में एग्जाम देने गए थे तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि उनके एग्जामिनेशन में क्या-क्या क्वेश्चन बने थे। तो गाइज इन तीनों शिफ्ट का जो मैंने एनालिसिस किया है तो मुझे दोस्तों एक ही लगा है कि जो रीजनिंग का जो दोस्तों जो सेक्शन है उसमें अनसर्टेन जो रो की जो पजल थी तो वो काफ़ी इजी लेवल की थी। उसके बाद हमें सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट भी देखने को मिला, स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट भी देखने को मिला और बॉक्स पजल भी देखने को मिली। ये दोस्तों अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग जो जैसे कि सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट अलग में आया था तो स्क्वायर सिटिंग अरेंजमेंट, सिटिंग अरेंजमेंट अलग में आया था। और दोस्तों वीक बेस्ड पजल भी देखने को मिली थी और जो मंथ बेस्ड पजल है वो भी हमें देखने को मिली थी। तो ये तो रहा दोस्तों पजल का ओवरव्यू और सभी पजल दोस्तों डुएबल थी, बनाने लायक थी। और अगर दोस्तों बात करूं मैं इनइक्वलिटी और सिलॉक की तो लगभग लगभग सभी शिफ्ट में इनइक्वलिटी और सिलॉक्स देखने को मिले। और उसके अलावा दोस्तों बात करूं तो अल्फा न्यूमेरिक सीरीज हमें देखने को मिली, हमें जो नंबर की जो सीरीज है वो भी हमें देखने को मिली, जैसे कि थ्री डिजिट का जो नंबर है उसके पाँच नंबर दे रखे हैं और उस पर एक सीरीज हमें देखने को मिली। हमें दोस्तों इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स पे हमें सीरीज देखने को मिली। तो गाइज वो भी कहीं ना कहीं ईजी लेवल की ही थी। अब बात करूँ दोस्तों मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स में काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ये बोल रहे हैं कि जो पेपर है दोस्तों वो मॉडरेट लेवल का आया, क्योंकि वहाँ पर Q1 Q2 भी पूछ लिया गया, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तो वो यहाँ पर नहीं पूछा गया। कैशलेट डीआई दोस्तों हमें देखने को मिली। कुछ शिफ्ट में दोस्तों टेबल डीआई देखने को मिली, तो कुछ शिफ्ट में बार ग्राफ भी देखने को मिला और कुछ शिफ्ट में लाइन ग्राफ भी देखने को मिला। उसके बाद सिंप्लीफिकेशन की दोस्तों बात करूँ तो लगभग सभी शिफ्ट में 10 के आसपास सिंप्लीफिकेशन आए। नंबर सीरीज दोस्तों सभी शिफ्ट में थी, किसी में रॉन्ग थी तो किसी में मिसिंग नंबर सीरीज थी। पांच क्वेश्चन इसके थे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बात करूं मैं अर्थमेटिक की, तो लगभग लगभग सभी शिफ्ट में टेन के आसपास जो अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे वो पूछे गए थे। तो गाइज ओवरऑल अगर मैथमेटिक्स की बात करूं तो कहीं ना कहीं एग्जाम का जो लेवल था वो मॉडरेट लेवल था। इंग्लिश की बात करूं तो आरसी तो सभी शिफ्ट में पूछा गया और उसमें सात से दस के बीच लगभग लगभग क्वेश्चन पूछे गए।
और अगर दोस्तों बात करूं वर्ड स्वैप की, तो वर्ड स्वैप के चार से पाँच या फिर किसी शिफ्ट में तीन क्वेश्चन हमें देखने को मिले, तो वो भी काफ़ी ईजी लेवल के थे। क्लोज टेस्ट किसी में देखने को मिला और किसी में फिलर्स देखने को मिले। उसके बाद रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंस भी हमें देखने को मिला जो कि काफ़ी ईजी था, ठीक है। अगर दोस्तों आज की सभी शिफ्ट का अगर ओवरऑल मैं रिव्यू आपको दूं तो रीजनिंग दोस्तों मुझे लगा ईजी, ठीक है। जो मैथमेटिक्स है दोस्तों वो लगा मॉडरेट, और इंग्लिश का जो लेवल है वो ईजी लेवल लगा, ठीक है। और इसमें अगर दोस्तों आपकी एक्यूरेसी अगर 100% है या फिर 95% के आसपास है तो कहीं ना कहीं आप एग्जामिनेशन को ज़रूर क्रैक कर लोगे। अब अगर इनके ओवरऑल Safe Attempt की बात करूं मैं दोस्तों, इंडिविजुअल सबसे पहले ले लेते हैं, तो रीजनिंग में दोस्तों जो Safe Attempt है वो 27 से 30 के आसपास रहेंगे। एक दो, एक दो अटेम्प्ट दोस्तों यहाँ पे ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। मैथमेटिक्स में की दोस्तों अगर बात करूं तो 23 से 25 के आसपास, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर मॉडरेट लेवल का एग्जामिनेशन था मैथ्स का सभी शिफ्ट में। बात करूं इंग्लिश की दोस्तों तो 12 से 15 के आसपास यहाँ पर Safe Attempt रहेंगे, क्योंकि ईजी लेवल था दोस्तों। अब अगर ओवरऑल Safe Attempt की बात करूं दोस्तों 100 में से, तो सिक्सटी फाइव से 70 के आसपास यहाँ पर अगर आपके अटेम्प्ट हैं और विथ एक्यूरेसी दोस्तों 95 प्लस की एक्यूरेसी यहाँ पर मैं कह रहा हूँ, तो आप कहीं ना कहीं दोस्तों सेफ हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ से दोस्तों चार से पाँच अटेम्प्ट यहाँ पर ऊपर नीचे भी हो सकते हैं, जैसे कि 70 का 74 भी हो सकता है और 65 का दोस्तों 63 भी हो सकता है और 67 भी हो सकता है। तो गाइस आप एक जो कैंडिडेट्स एग्जाम दे करके आए हैं वो एकदम फ्री माइंड हो जाइए दोस्तों, जितने हो चुके हैं उतने में आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ये भी पूछ रहे हैं कि मॉक टेस्ट कौन सा दें। तो दोस्तों मॉक टेस्ट मेरा सजेशन रहेगा कि आज आप अड्डा 247 का मॉक टेस्ट लगा करके देखिए, मेमोरी बेस्ड, जो आज के एग्जाम में जो क्वेश्चन आ रखे हैं उसका मॉक टेस्ट आपको दोस्तों अड्डा 247 की वेबसाइट पर मिलेगा। जो कैंडिडेट्स 11, 12 और 13 जुलाई को एग्जाम देंगे तो वह मेमोरी बेस्ड पेपर जो है वो एक बार ज़रूर लगाइए। और जिन कैंडिडेट्स का 11, 12, 13 को एग्जामिनेशन है उन सभी को मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। और इनका जो एनालिसिस है दोस्तों वो आपको आ, हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा कल, ठीक है। और आज की जो सभी शिफ्ट है उन सभी का एनालिसिस दोस्तों मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, तो जाइए हमारे चैनल पे और उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, have a nice day.